अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ज़रीन, आप देख रहे हैं ZARIN KITCHEN। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, Share और Subscribe करना ना भूलें। चलिए बनाते हैं। आज हम बनाएंगे instant malai pudding। Instant malai pudding बनाने के लिए मैंने लिया है दो टेबलस्पून कस्टर्ड पाउडर, तीन टेबलस्पून शक्कर, पिस्ता, कुछ धागे केसर के, चार टेबलस्पून फ्रेश क्रीम, आधा कप दूध कस्टर्ड को मिक्स करने के लिए और आधा लीटर दूध कस्टर्ड बनाने के लिए। और यहाँ पे मैंने इसके लिए टोस्ट यूज़ किए हैं, आप चाहो तो इसके बजाय केक भी यूज़ कर सकते हैं। और आधा कप शक्कर लेंगे चाशनी बनाने के लिए। चलिए बनाना शुरू करते हैं। अब सबसे पहले बनाएंगे चाशनी। चाशनी बनाने के लिए मैंने पैन में एक कप पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। अब उसमें डाल देंगे आधा कप शक्कर। अब शक्कर इसमें अच्छे से मेल्ट होने तक इसे पका लेंगे। ये देखिए, शक्कर इसमें पूरी तरह से घुल चुकी है। अब इसमें डाल देंगे केसर, और अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप इसमें ऑरेंज फूड कलर भी डाल सकते हैं। चाशनी को पकते दो से तीन मिनट हो चुके हैं। हमें चाशनी को बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, बस ये चिपचिपी सी हो जाए। गैस को ऑफ़ कर देंगे। ये देखिए, इस तरह की चिपचिपी होनी चाहिए। बस अब गैस को ऑफ़ कर देंगे। चाशनी हमारी तैयार हो चुकी है। अब बना लेंगे कस्टर्ड। पैन में दूध मैंने डाल दिया है। अब इसमें एक उबाल आने देंगे। ये देखिए, दूध में अच्छा सा उबाल आ चुका है। अब इसमें डाल देंगे चार टेबलस्पून शक्कर, और शक्कर को अच्छे से मेल्ट होने तक इसे पका लेंगे। ये देखिए, शक्कर इसमें अच्छे से घुल चुकी है और कस्टर्ड पाउडर को भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। जब भी आप कस्टर्ड पाउडर डालें दूध में तो उसे अच्छे से मिक्स करके डालें। कस्टर्ड पाउडर को डालकर लगातार चलाते हुए एक उबाल आने तक इसे पका लेंगे। ये देखिए, कस्टर्ड पाउडर डालकर मैंने इसमें एक उबाल आने तक लगातार चलाते हुए इसे पका लिया है। अब इसमें डाल देंगे फ्रेश क्रीम। फ्रेश क्रीम को डालकर और एक से दो मिनट इसे पका लेंगे। और अगर आप इसमें फ्रेश क्रीम नहीं डालना चाहते तो आपके पास अगर खोया है या कंडेंस मिल्क, आप वो भी डाल सकते हैं। ये देखिए, दो से तीन मिनट में ही अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। बस हमें इतना ही इसे गाढ़ा रखना है क्योंकि ये ठंडा होकर और गाढ़ा हो जाएगा। मैंने यहाँ पर दो कंटेनर ले लिए हैं। चलिए अब इसी में पुडिंग को सेट करेंगे। सबसे पहले नीचे थोड़ा कस्टर्ड डाल देंगे।
अब इसमें रख देंगे टोस्ट। टोस्ट की लेयर हमने लगा ली। अब इसमें डाल देंगे गरम चाशनी। चाशनी अगर ठंडी हो गई हो तो आप हल्की सी गरम कर लें। अब ऊपर डाल देंगे फिर से कस्टर्ड। अब फिर से एक लेयर टोस्ट की लगा देंगे। दूसरी लेयर भी मैंने सेट कर ली है। अब इस पर भी डाल देंगे चाशनी। चाशनी मैंने डाल दी है। अब फिर से ऊपर डालेंगे कस्टर्ड। अब इसे गार्निश कर देंगे पिस्ता से। आप चाहो तो अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। एक को तो मैंने पिस्ता से गार्निश कर दिया, लेकिन बच्चे ज़िद कर रहे थे कि दूसरे को मैं स्प्रिंकल से गार्निश करूँ तो मैंने बच्चों की खुशी के लिए इसे स्प्रिंकल से गार्निश कर दिया। लेकिन कस्टर्ड की हीट से सारे स्प्रिंकल दो घंटे में मेल्ट हो गए थे।
चलिए अब इसे फ्रिज में रख देते हैं दो से तीन घंटे के लिए।
पुडिंग को फ्रिज में रखे मुझे चार घंटे हो चुके हैं, ये अच्छे से सेट हो चुकी है। ये देखिए, सारे स्प्रिंकल इसमें मेल्ट हो चुके हैं। खैर, फिर भी ये कलरफुल नज़र आ रहा है, इसलिए बच्चे ऐसे भी खुश हो गए। चलिए अब मैं इसको कट करके आपको दिखाती हूँ। और अगर आप एक बार ये पुडिंग बनाकर अपने घर वालों को खिलाएंगे तो बच्चे क्या बड़े भी आपसे बार बार यही बनाने के लिए कहेंगे, क्योंकि ये इतनी टेस्टी बनकर तैयार होती है। ये देखिए, मैंने इसे चार घंटे फ्रिज में रखा था, ये कितना बढ़िया तरीके से सेट हुआ है।
ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी हमारी इंस्टेंट Malai Pudding बनकर तैयार है। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।